Welcome है आप सभी का मॉर्निंग की इस फ्रेश वीडियो के अंदर। बात करेंगे क्या कुछ आज हाल चल रहे हैं फ्राइडे मॉर्निंग को crypto Market के, सारी चीज़ें सारी अपडेट्स आपके साथ कवर करेंगे। तो उससे पहले आप सभी को very good morning, I hope आप सब अच्छे होंगे। crypto Market देखें तो crypto Market भी धीरे-धीरे अच्छे की तरफ बढ़ रहा है। डेली जो है हमको कदम बुलिश ऊपर की तरफ जाते हुए दिख रहे हैं, लेकिन यहाँ पे अभी ये जो मार्केट है कुछ टाइम थोड़ा सा इस लेवल पे भी रह सकता है, 19,000, 20,000, 21,000, 22,000, इस प्राइस रेंज में बिटकॉइन मूव कर सकता है, ठीक है। और हो सकता है जुलाई के अंदर आपको नए लो लेवल देखने को मिल जाए, ठीक है। तो जुलाई के फर्स्ट वीक या सेकंड वीक के अंदर हमको ये चीज़ें देखने को मिल सकती हैं। अभी ये नहीं कह सकते कि बिटकॉइन का यहाँ से अप ट्रेंड शुरू हो गया, जितना डाउन जाना था वो डाउन चला गया है, अब यहाँ से और डाउन नहीं जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मार्केट अभी और भी डाउन जा सकता है, ठीक है। तो 933 बिलियन डॉलर का पूरा crypto Market हो गया, तो 900 बिलियन डॉलर से ऊपर आ चुके हैं काफ़ी, और 3.6% लास्ट 24 आवर में पूरा ग्लोबली crypto Market ऊपर गया है। तो एक ग्रीनरी मार्केट के अंदर बनी हुई है। बिटकॉइन चल रहा है 21,000 डॉलर पे। बिटकॉइन के हाई लो देखें हम तो बिटकॉइन ने, अ, अपना जो हाई अगर आप देखेंगे twenty one thousand two hundred twenty six, two hundred sixty six का जो है हाई हिट किया है। तो 21,000 पे बिटकॉइन आ चुका है, 20,000 पे कल प्राइस मूव कर रहे थे, 20,200 से लेके 21,200 तक तकरीबन तकरीबन 1,000 डॉलर इंक्रीज हुआ है प्राइस, और 3.4% ऊपर गया बिटकॉइन। और अगर हम यहाँ पे चार्ट देखें बिटकॉइन का तो 21,000 पे आया है, जिस प्राइस पे मूव कर रहे थे यही प्राइस घूम रहे थे कल, तो यहाँ से एक सीधा बुर्ज खलीफा 21,000 का बनाया। और जिस तरह बिटकॉइन धीरे धीरे ऊपर जा रहा है उसी तरह मार्केट भी ऊपर जा रहा है धीरे धीरे। इथीरियम के प्राइस भी काफ़ी अच्छे लेवल पे आ चुके हैं, फिर से 90 से ऊपर ऊपर चल रहा है इथीरियम भी 90 के करीब करीब। अगर आप देखेंगे यहाँ पे इथीरियम ग्यारह सौ, अ, इलेवन फोर्टी एट पे जो है अभी चल रहा है प्राइस, तो 1100 डॉलर से भी ऊपर आ चुका है, 5.6% ऊपर है। टीथर 3 पे, यूएसडी 4 पे, बीएनबी कॉइन 231 डॉलर पे चल रहा है, 4% ऊपर चल रहा है। एक्सआरपी रिपल 0.36 डॉलर पे है और 12% रिपल के प्राइस भी ऊपर गए हैं। अब 12% रिपल ऊपर गया तो 6 नंबर पे आ चुका है। 6 नंबर की सबसे, 6 नंबर की सबसे बड़ी cryptocurrency रिपल बन चुकी है। Binance यूएसडी आ गया 7 नंबर पे, कार्डानो आ गया 8 नंबर पे। कार्डानो 0.49 पे चल रहा है, 3.9% ऊपर है। और अगर हम सोलाना देखें 9 नंबर पे है, डॉज कॉइन 10 नंबर पे है। तो ये कुछ, अ, सोलाना 9 पे फिक्स हो चुकी है, 38 डॉलर के साथ 7.6% ऊपर है। डॉज कॉइन 0.06 के साथ चल रहा है, 10 पे 2.5% ऊपर है। पोलका डॉट चल रही है 7 डॉलर के ऊपर, 11 पे फिक्स हो चुकी है, 4.5% ग्रीन में है। डाई 12 पे है 1 डॉलर के साथ। ट्रॉन है अगर आप देखें 0.06 के साथ, ये भी, आ, थर्टी नंबर पे है। और शिबा इनू की अगर बात करें तो शिबा इनू आ चुका है पंद्रह से चौदह पे, फिर से फोर्टीन पे रैंक आ चुकी है। और ये चीज़ बता रही है कि शिबा इनू के अंदर किस तरह से वॉल्यूम्स आ रहे हैं, किस तरह से इन्वेस्टमेंट आ रहा है, क्योंकि शिबा इनू सबको फ्लिप कर रहा है। और अगर हम यहाँ पे शिबा इनू का मार्केट कैप देखें और ट्रॉन का देखें तो 5.64 बिलियन डॉलर का है शिबा इनू का और 5.93 बिलियन डॉलर का है ट्रॉन का। तो ट्रॉन भी अब ज़्यादा दूर नहीं है कि ट्रॉन को भी फ्लिप कर दे शिबा इनू, ठीक है। और एवलॉन्च देखेंगे तो बीस, पंद्रह बीस परसेंट जो है एवलॉन्च के प्राइस भी ऊपर गए, सत्रह डॉलर से उन्नीस डॉलर पे आई है एवलॉन्च। अगर आप देखेंगे तो एवलॉन्च के प्राइस भी उन्नीस डॉलर पे चल रहे हैं, पंद्रह परसेंट ऊपर है। और पॉलीगॉन मैटिक की क्या ही बात करें, जीरो पॉइंट सिक्सटी डॉलर पे आ चुका है, बाईस परसेंट ऊपर चल रहा है और लास्ट टू डेज़ के अंदर फिफ्टी टू परसेंट ऊपर गया है। पॉलीगॉन मैटिक के अंदर काफ़ी अच्छी ग्रीनरी बनी हुई है, कल भी हमने आपको अपडेट दिया था, तो कल से काफ़ी अच्छी ग्रीनरी है। वेल्स भी एक्यूमुलेट कर रही हैं पॉलीगॉन मैटिक को, तो काफ़ी अच्छा ग्रीन और बुलिश पॉलीगॉन मैटिक बना हुआ है। फोर्टी सेवन, फोर्टी एट रुपीज़ पे आ चुका है, थर्टी एट से लेके, ठीक है। तो प्राइस बढ़ रहे हैं पॉलीगॉन मैटिक के। तो शिबा इनू का अगर हम हाई लो देखें तो शिबा इनू ने क्या कुछ हाई लो टच किया है, अगर आप देखें पाँच ज़ीरो चार ज़ीरो, कभी पाँच ज़ीरो होती हैं, कभी चार ज़ीरो होती हैं। तो अभी चार ज़ीरो के साथ टेन ट्वेंटी सेवन पे चल रहा है, टेन फोर्टी फोर का हाई हिट किया है और पाँच ज़ीरो के साथ नाइन्टी सेवन का लो भी हिट किया और टू परसेंट ऊपर है सत्रह लाख फोर्टी थ्री थाउजेंड लोगों की नज़र में शिबा इनू। और चार्ट पे अगर हम नज़र मारें तो चार्ट इसी प्राइस रेंज में घूम रहे हैं नाइन्टी और टेन की सीरीज़ में। और अगर हम यहाँ पे देखें ट्रेडिंग वॉल्यूम कितना हो रहा है शिबा इनू के अंदर, तो शिबा इनू के अंदर अभी ट्रेड वॉल्यूम नहीं है ज़्यादा, 42% ट्रेड के अंदर चल रहा है। ये है करंट हाल शिबा इनू के पूरे crypto मार्केट के आज फ्राइडे मॉर्निंग को, जो धीरे धीरे ऊपर की तरफ बढ़ रहे हैं। तो शुरुआत करेंगे शिबा इनू की बर्निंग से। लास्ट 24 आवर के अंदर शिबा इनू कितने बर्न हुए हैं वो भी अगर आप देखें, कल टेन, टेन या 12 मिलियन थे, आज हमें 62 मिलियन का नंबर देखने को मिला है। तो 50 मिलियन ज़्यादा इंक्रीज़ हुए हैं। और ज़्यादा अगर आप देखेंगे नंबर ऑलरेडी 100 मिलियन से भी नीचे आ रहे हैं काफ़ी टाइम से। तो ये कुछ नंबर आया है लास्ट 24 आवर में बर्निंग का। तो जिस तरह मैटिक के प्राइस ऊपर जा रहे हैं, अगर आप देखेंगे कल से ही, और यहाँ पे इथीरियम वेल ने भी एक ट्रांजैक्शन किया है मैटिक को लेके, काफ़ी ज़्यादा एक्यूमुलेशन हो रहा है। और ब्लू वेल डबल ज़ीरो सेवन टू है ये इथीरियम वेल जिसका नाम है। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तकरीबन तकरीबन 80 लाख, जी हाँ seventy nine lakh forty two thousand यहाँ पे जो है मैटिक कॉइन्स को खरीद लिया है इस वेल ने, जिनकी वैल्यू है 4.9। इस टाइम पे अपने पंप के ऊपर चल रहा है, सीधा 47 48 रुपीज़ पे आ चुका है। ऊपर से इथीरियम वेल्स भी खरीद रही हैं, तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव चीज़ है मैटिक को लेके। तो 80 लाख matic coin इस वेल ने तकरीबन तकरीबन खरीद लिए हैं। और इसकी रैंक की बात करें तो 362 पे इसकी रैंक आती है। इसके अलावा इसी वेल ने एक और ट्रांजैक्शन किया है, ब्लू वेल डबल ज़ीरो सेवन टू ने। इसने भी यहाँ पे दूसरे ट्रांजैक्शन के अंदर अगर आप देखेंगे ये तो बहुत बड़ा नंबर है, मैटिक को लेके। ये अगर आप देखेंगे यहाँ पे 11 मिलियन जो मैटिक कॉइन्स हैं वहाँ यहाँ पे खरीद लिए इस ट्रांजैक्शन के अंदर 7.3 मिलियन डॉलर्स के। तो 80 लाख और 11 मिलियन यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में दो ट्रांजैक्शंस के अंदर इसने matic coin खरीद लिए हैं। 362 पे इसकी रैंक है और तो सीधा सीधा एक करोड़ से भी ज़्यादा जो है matic coin यहाँ पे इस वेल ने खरीदे हैं और यहाँ पे बहुत बड़ा नंबर जो है यहाँ पे हमको देखने को मिल रहा है मैटिक कॉइन्स की बाइंग का। तो इस वेल का तीसरा ट्रांजैक्शन भी matic coin को लेके और Ethereum whale blue whale double zero seven two just bought sixty eight lakh, तो तकरीबन तकरीबन एक करोड़ बीस लाख तीस लाख तक का नंबर पहुंच गया ये मैटिक कॉइन्स का थ्री ट्रांजैक्शंस के अंदर और एक करोड़ से भी ज़्यादा की बाइंग कर ली इस अकेली वेल ने 3.7 मिलियन डॉलर के इसमें ट्रांजैक्शन किया है। और अगर आप देखेंगे इसकी यहाँ पे 400 रैंक है और यहाँ पे टोटल जो बाइंग होगी है मैटिक की इस ट्रांजैक्शंस के अंदर, तीन ट्रांजैक्शंस के अंदर एक करोड़ से भी ज़्यादा जो मैटिक कॉइन्स हैं वेल्स ने यहाँ पे खरीद लिए तीन ट्रांजैक्शन में ही। और ये है Ethereum whale blue whale double zero seven two का ही चौथा ट्रांजैक्शन और इसके अंदर अगर हम देखें तो सैंतीस लाख, जी हाँ सैंतीस लाख matic coin खरीद लिए और तकरीबन तकरीबन एक करोड़ तीस लाख चालीस लाख ऊपर नंबर पहुंच गया और इतने कॉइन्स चार ट्रांजैक्शंस के अंदर बाय कर लिए हैं। 2.2, अ, मिलियन डॉलर की तकरीबन तकरीबन वैल्यू है सैंतीस लाख मैटिक कॉइन्स की। और यही एक रीज़न है, आप देख रहे हो काफ़ी अच्छी ग्रीनरी मैटिक में हमको कुछ देखने को मिल रही है क्योंकि वेल्स का एक्यूमुलेशन भी चल रहा है साथ के साथ। और ये है Ethereum whale blue whale double zero seven two का पांचवा ट्रांजैक्शन, जी हाँ फिफ्थ ट्रांजैक्शन, और उसके अंदर देख रही है sixty seven lakh Matic coin इस, इस वेल ने लगातार खरीद लिए 3.7 मिलियन डॉलर के और 400 पे रैंक है, आपको पता ही है। पांचवा ट्रांजैक्शन तकरीबन तकरीबन डेढ़ करोड़ के करीब नंबर पहुंच गया मैटिक कॉइन्स का कि डेढ़ करोड़ कॉइन्स जो है इन पांच ट्रांजैक्शंस में वेल ने अपने बैग में ऐड कर लिए। नेक्स्ट अपडेट है 33% of surveyed gold buyers plan to buy more bitcoin instead of gold. तो ये एक बहुत बड़ी अपडेट है कि 33%, एक सर्वे बताता है यहाँ पे कि 33% according to a survey by blockchain infrastructure platform Paxos, 33% of the respondents who bought some form of gold in the past 2 years said they plan on buying more Bitcoin instead of gold. जो लोग गोल्ड को बाय किया करते थे, है ना, गोल्ड का कुछ भी, कुछ भी बाय करते थे, वो आज ये कह रहे हैं कि गोल्ड की जगह वो बाय करना चाहेंगे बिटकॉइन को। और और Bitcoin is the new gold, ये चीज़ सबको पता है। और Paxos survey 1000 gold investor in US, UK, Singapore, Germany during mid April. और ये सारे सर्वे किए गए हैं यूएस के अंदर, यूके के अंदर, सिंगापुर, जर्मनी के अंदर। और एक बहुत बड़ी अपडेट है कि आ, बहुत बड़ी बात है कि 33% ऐसे गोल्ड बायर्स के माइंड में ये चीज़ें भी चल रही हैं कि वो और बिटकॉइन को बाय करें, बिटकॉइन को ज़्यादा खरीदें गोल्ड से पहले। तो गोल्ड से ज़्यादा प्रेफरेंस जो है बिटकॉइन को मिल रही है गोल्ड बायर्स की तरफ से। ये एक पॉजिटिव और अच्छी अपडेट है। नेक्स्ट अपडेट है सोलाना को लेके। Solana to launch crypto smartphone Saga to cost around one thousand dollar. अब सोलाना यहाँ पे आ चुकी है सागा को लेके और यहाँ पे लॉन्च किया है crypto Smartphone. जी हाँ, Solana Labs co founder Anatoly said the company will launch a crypto smartphone called Saga by quarter one twenty twenty three. तो ये जो crypto Smartphone रहेगा ये आ जाएगा 2023 की स्टार्टिंग में। और adding that it's time for crypto to go mobile, it will come with a secure and native custody solution called Seed Vault. तो मोबाइल को लेके आई है, स्मार्टफोन को लेके आई है सोलाना, जिसका नाम है सागा, और an N F T based product called Saga Pass and the Solana D app store. ये जो फाइनल कॉस्ट रहेगा इस कॉइन का, वो इस स्मार्टफोन का वन थाउजेंड डॉलर रहेगा। तो इसके आने के बाद सोलाना पे क्या इम्पेक्ट पड़ेंगे, अगर देख, देखा जाए तो सोलाना के जो भी प्रोजेक्ट्स हैं, जो भी चीज़ हो रही है सोलाना को लेके, तो इसका भी कुछ ना कुछ इम्पेक्ट पड़ेगा। तो देखते हैं ये सागा को लेके आ रहे हैं नेक्स्ट ईयर की स्टार्टिंग में, और देखते हैं क्या कुछ इम्पैक्ट सोलाना के ऊपर पड़ते हैं। तो नेक्स्ट अपडेट है हारमोनी को लेके। हारमोनी वन भी आप इसको बोल सकते हैं। अब हारमोनी के प्राइस 10% तक डाउन में चल रहे हैं और इतना डाउन जाने का रीज़न क्या है, क्या कुछ अपडेट है। 0.02 डॉलर के साथ ही अभी ट्रेड कर रहा है और रुपीज़ की बात करें तो वन रुपी एट्टी सेवन पे आ चुका है। ठीक है, लगातार अगर आप देखें एक बड़ी डाउनफॉल हमको देखने को मिल रही है फिर से। तो क्या रीज़न है जो यहाँ पे प्राइस गिर रहे हैं हारमोनी के? तो बिल्कुल Harmony protocol lose hundred million dollar to Horizon bridge hack. तो एक हैकिंग यहाँ पे हुई है और third biggest hack of 2022। जो आपने देखा पहले भी एक एक्सी इन्फिनिटी के जो रॉनिन है उनका भी एक हैक हुआ था। तो हारमोनी का भी यहाँ पे protocol lose hundred million dollar to Horizon bridge back. और blockchain network Harmony protocol reported a security breach in Horizon bridge, तो leading to loss of approximately hundred million dollar. यहाँ पे हंड्रेड मिलियन डॉलर हैक हो चुके हैं और the hackers begin sending tokens to a different wallet to swap for Ethereum on Uniswap DEX, then sending Ethereum back to original wallet. It's the third largest blockchain bridge hack is hack this year. इससे पहले रोनिन नेटवर्क के लिए 625 मिलियन रोनी नेटवर्क का हुआ था and worm hole three hundred million dollar का, और इसके बाद थर्ड नंबर पे ये हो गया है हारमोनी प्रोटोकॉल का। तो ये एक सबसे बड़ा हैक हुआ, ये एक सबसे बड़ी अपडेट है हारमोनी को लेके, और हारमोनी के प्राइस भी यहाँ पे इसी रीज़न से गिर रहे हैं। अगर आप देखेंगे काफ़ी ज़्यादा नीचे हैं, टेन परसेंट तक जो है एक सीधा हमको डाउनफॉल देखने को मिला है हारमोनी के प्राइस में। यही कुछ crypto currency news and updates थी। आगे जो अपडेट रहेंगी आपको टेलीग्राम पे मिलती रहेंगी, तो टेलीग्राम का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लेना, Twitter पे ही फॉलो कर लेना। किसी भी crypto में इन्वेस्ट करने से पहले खुद से भी रिसर्च कर लेना, वो बेहद ज़रूरी होती है। आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।